नमस्कार भाइयों, वेलकम आप सभी का। तो दोस्तों इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं आयरलैंड वर्सेस इंग्लैंड के बीच जो सेकंड ओडीआई मैच खेला जाएगा उसमें दोस्तों हमारी फैंटेसी की क्या टीम रहने वाली है, क्योंकि ये मैच भी काफी अच्छा है। इस मैच में प्रॉफिट किया जा सकता है, इस मैच में ग्रैंड लीग की टीम में भी अच्छी रैंक लाई जा सकती है और स्मॉल लीग तो इस मैच में इजी क्लीन स्वीप होना चाहिए, इसलिए इस मैच को हम कवर कर रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे Pitch Report कैसी है, इस पिच पर कितना स्कोर्स बनता है, अगर आयरलैंड फर्स्ट बैटिंग करती है तो आयरलैंड कितना स्कोर्स करने वाली है, अगर इंग्लैंड फर्स्ट बैटिंग करती है तो इंग्लैंड कितना स्कोर्स करने वाली है, कितनी विकेट्स इस पिच पर गिरते हैं, हम बैट्समैन को अपनी टीम में लेकर चले या फिर हम बॉलर्स के फेवर में अपनी टीम बनाए। Captain vice captain, safe captain आपको पता ही है, प्रेंडरगास्ट है, कैट क्रॉस है, लेकिन यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन कौन रहने वाली है, ट्रंप कार्ड खिलाड़ी आज के मैच में कौन रहने वाले हैं। वुमेन्स के मैच में सिर्फ दो ट्रंप कार्ड खिलाड़ी को लेकर अगर हम अपनी टीम बनाए ना तब भी हम ग्रैंड लीग विन कर सकते हैं। तो वो कौन से दो ट्रंप कार्ड खिलाड़ी हैं जिनको हम अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं, आयरलैंड की तरफ से कितने खिलाड़ी लेकर चलने वाले हैं और इंग्लैंड की तरफ से तरफ से कितने खिलाड़ी लेकर चलने वाले हैं। Pitch Report, head to head records, कौन सी खिलाड़ी रिसेंट फॉर्म में है, कौन सी खिलाड़ी ऐसी है जो पहले मैच में फ्लॉप हो गई थी लेकिन सेकंड मैच में ज्यादा स्कोर्स कर सकती है, उसको हम कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। ट्रंप कार्ड खिलाड़ी कौन से हैं, बड़े खिलाड़ी किसको हम ड्रॉप करने वाले हैं, ये सारी बातें दोस्तों वीडियो में करेंगे। और फाइनल में हम अपनी टीम बनाने वाले हैं, स्मॉल लीग की टीम और ग्रैंड लीग की टीम। उसके साथ साथ दोस्तों वीडियो में आपके लिए पच्चीस हजार रुपए का गिव रहेगा, उसके लिए आपको पूरी वीडियो देखना है और आंसर ठीक देना है। जिसका आंसर ठीक होगा उसको पच्चीस हजार रुपए का गिव मिलेगा। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे, प्रेडिक्शन अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग लाइक करते हो, आपका प्यार मिलता, आपका समर्थन मिलता तो काफी अच्छा लगता है। क्योंकि इन मैच को मैं कवर करने वाला था, आयरलैंड वोमेन को और इंग्लैंड वोमेन का, काफी अच्छे मैचेस है, इसलिए वीडियो बना ली। मेरे साथ आप भी प्रेडिक्शन कर लीजिए, आप भी अपनी टीम बना लीजिए और वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और यूनिक टीम के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा दोस्तों। अब दोस्तों बात करते हैं मैच की। मैच खेला जाएगा 9 तारीख को दोपहर के तीन बजकर पंद्रह मिनट पर सिविल सर्विस क्रिकेट क्लब में दोस्तों मैच खेला जाएगा। तो कैसी Pitch Report है इस मैच के लिए? पिच की बात करें दोस्तों, अच्छी पिच है। वुमेन्स के मैच में 200 के आसपास ही स्कोर्स बनता है, यानी कि बैटिंग करना आसान है। बॉलर्स की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ यहां पर हालिया दिनों में पेसर्स को ज्यादा विकेट्स मिलती है, स्पिनर्स को सिर्फ 2 या 3 ही विकेट्स मिलते हैं। रिकॉर्ड्स की बात करें ना दोस्तों, इस पिच पर अब तक 5 मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें से फर्स्ट टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने 2 और सेकंड टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने 3 मैच विन किए हैं। अब फर्स्ट और सेकंड का कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है। वहीं पर दोस्तों हालांकि इंग्लैंड स्ट्रॉन्ग टीम है तो इंग्लैंड के विन करने के चांसेस ज्यादा रहने वाले, लेकिन आयरलैंड को आप वीक टीम मत मानिएगा। आयरलैंड भी इंग्लैंड को हरा सकती है, क्योंकि अभी जो सीरीज हुई थी आयरलैंड वोमेन की और श्रीलंका वोमेन की, आयरलैंड वोमेन ने श्रीलंका वोमेन को हरा दिया था, तो इसलिए आयरलैंड वोमेन की टीम काफी अच्छी है। वहीं पर देखेंगे तो स्कोर्स पांच मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें से 200 से नीचे दो बार स्कोर्स बन चुका है और 200 से 250 के बीच एक बार, 250 से 300 के बीच दो बार स्कोर्स बन चुका है। एवरेज स्कोर्स की बात करें 205 से 225 के बीच एवरेज स्कोर्स है, यानी कि ज्यादातर स्कोर्स यही बनता है 205 से 225 के बीच, या फिर आप मान सकते हो 200 से 250 के बीच। हालिया जो सीरीज चली है इसमें स्कोर्स बनने के ज्यादातर चांसेस है। हाई स्कोर्स की बात करें दो सौ इकसठ रन हाई स्कोर्स भी बन चुका। अगर इंग्लैंड फर्स्ट बैटिंग करती है तो इंग्लैंड दो सौ इकसठ से ज्यादा हाई स्कोर्स कर सकती है। लो स्कोर्स की बात करें तो बयासी रन यहां पर लो स्कोर्स भी रह चुका है, लेकिन लो स्कोर्स फिलहाल रहने के कम चांसेस है, यानी कि दोनों ही टीमों में बात करें तो 200 के पार स्कोर्स बनना चाहिए दोनों ही टीमों को। अब दोस्तों जो लास्ट मैच खेला गया था इस पिच पर, जो पहला ओडीआई मैच खेला गया था आयरलैंड का और इंग्लैंड वुमेन का, आयरलैंड वुमेन ने 210 रन बनाए, फर्स्ट बैटिंग की और 210 रन बनाए और 10 विकेट्स गिर गए थे आयरलैंड वुमेन के। वहीं पर इंग्लैंड वुमेन ने 211 रन बना लिए चौंतीस ओवर में 6 विकेट्स पर, इजी चेज कर गई थी आयरलैंड वुमेन। इंग्लैंड वुमेन की बात करें तो इस मैच में दोस्तों पेसर्स को आप देख सकते हो 11 विकेट्स मिली, सारी की सारी विकेट्स आप मान सकते हो पेसर्स को ही मिली थी, स्पिनर्स को सिर्फ 3 विकेट्स मिली थी। इसलिए जब आप अपनी टीम बनाओ तो सबसे पहले पेसर्स को अपनी टीम में उठा लीजिएगा, जो जो पेसर्स हैं उनको आप टीम में रखिएगा और कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप पेसर्स को करके चल सकते हो। स्कोर्स की बात करें तो आयरलैंड वुमेन ने 210 का स्कोर्स किया था। अगर आयरलैंड की फर्स्ट बैटिंग आती है तो आयरलैंड लास्ट मैच में 210 रन बना रही है, तो कहीं ना कहीं 225 या 250 के आसपास स्कोर्स कर सकती है। वहीं पर इंग्लैंड वुमेन फर्स्ट बैटिंग करती है तो इंग्लैंड वुमेन को 250 प्लस का स्कोर्स करना चाहिए। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है, 200 से 250 के बीच स्कोर्स बन सकता है। पेसर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं इस पिच की बात करें तो। अब दोस्तों बात करें हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की, दोनों टीमों के बीच अब तक 6 मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें से इंग्लैंड ने 5 और एक मैच आयरलैंड ने भी विन किया है, यानी कि आयरलैंड एक अच्छी टीम है फिलहाल बात करें तो। होम ग्राउंड पर भी है, हो सकता है इस मैच में विन कर जाए आयरलैंड। देखो स्ट्रॉन्ग टीम तो इंग्लैंड ही है, जीतने के चांसेस इंग्लैंड के ज्यादा, लेकिन मैं आयरलैंड को कम नहीं मान रहा हूं इस मैच में, कहीं ना कहीं वो फाइट दे सकती है और मैच को भी विन कर सकती है। इसीलिए खिलाड़ी हम 6 खिलाड़ी इंग्लैंड के लेकर चलेंगे और 5 खिलाड़ी हम लेकर चलेंगे आयरलैंड के। अगर ग्रैंड लीग की टीम की कॉम्बिनेशन की बात की जाए, स्मॉल लीग की टीम की बात की जाए तो 7 खिलाड़ी हम इंग्लैंड से लेकर चलेंगे और 4 खिलाड़ी हम आयरलैंड की तरफ से लेकर चलने वाले हैं। ग्रैंड लीग में 6-5 का कॉम्बिनेशन अच्छा रह सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों आयरलैंड की Playing XI की।
ऊना रेमंड और गैबी लीव्स ओपनिंग कर रही है, फिर एमी हंटर होगी, ओरला प्रेंडरग्रास्ट, ली पोल होगी, स्टोक कैली होगी, एरलिन कैली होगी, एलाइस टेक्टर होगी, जेन मैग्यूर्क होगी, सरगंट होगी, ए मैग्यूर्क होगी, ये इनकी Playing XI रहने वाली है। अब यहां से जीएल में पांच खिलाड़ी हमको लेकर चल रहे हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों बॉलिंग, कौन कौन बॉलिंग करने वाला। तो यहां से बात करें प्रेंडरग्रास्ट मेन बॉलर्स हैं, उसके बाद ये पांच और बॉलर्स हैं जिसमें से प्रेंडरग्रास्ट लगभग आठ ओवर के आसपास बॉलिंग करेंगे, दस भी कर सकते हैं, नहीं तो आठ ओवर इनके कंफर्म है। और उसके बाद बात करें कैले दस ओवर कंफर्म करेंगे, सरगेंट लगभग आठ ओवर के आसपास ये भी करती है। एलाइस टेक्टर ने लास्ट मैच में चार बॉलिंग की थी, मैग्यूर्क जेन मैग्यूर्क की बात करें इन्होंने चार ओवर बॉलिंग की थी और ए मैग्यूर्क ने छह ओवर बॉलिंग की थी। कुछ इस तरह से इन छह बॉलर्स में डिवाइडेड होने वाले मेन बॉलर्स रहेंगे प्रेंडरग्रास्ट और कैले, कैली और सार्गेंट, ये तीन मेन बॉलर्स हैं जो लगभग आठ से दस ओवर बॉलिंग करने वाले हैं, लगभग दस ओवर मान सकते हो। अब पावर प्ले की बात करें तो लास्ट मैच में प्रेंडरग्रास्ट ने पहला ओवर डाला था और दूसरा ओवर टेक्टर ने डाला था, यानी कि ये दो पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे। डेथ की बात करें तो कैले और प्रेंडरग्रास्ट आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए दिखाई देने वाली है। ये हो गया दोस्तों इनके बॉलिंग ऑप्शन, ये हो गया बैटिंग ऑर्डर। अब यहां से किस खिलाड़ी को हम लेकर चल सकते हैं, किसकी रिसेंट फॉर्म कैसी है। उमार ऊना रेमोंड ज्यादा अच्छी खिलाड़ी नहीं, आप देख सकते हो लास्ट के पांच मैचों में पांचों ही मैचों में फ्लो फ्री है, जीरो एक तेरह एक जीरो, आराम से ड्रॉ करके चल सकते हैं। अगर बिल्कुल ही बैटिंग फ्रेंडली विकेट्स होता तभी ये चलने के चांसेस रहने वाले हैं, यानी कि इसलिए बोला हूं कि ग्रैंड लीग में लो सिलेक्शन को हम ट्राई कर सकते हैं क्योंकि ओपनिंग करिए, लेकिन फिलहाल रिसेंट फॉर्म काफी खराब है और पेसर्स को स्टार्टिंग में मूवमेंट रहने वाला, तो इनके विकेट्स फेंकने के चांसेस रहने वाले हैं। फिर बात करें दोस्तों लीव्स, काफी अच्छी बैट्समैन है, अच्छे से खेलती है, रन बनाने के लिए जानी जाती है। आप देख सकते हो यहां पर एक सौ उन्नीस रन भी बनाए थे श्रीलंका के अगेंस्ट, उससे पहले उनतालीस, पैंतालीस, उनहत्तर, सत्ताईस, यानी कि बैटिंग के लिए जानी जाती है, अच्छी बैटिंग कर लेती है, बड़ा स्कोर्स भी कर सकती है। फिलहाल हम मान सकते हैं आज के मैच में तीस चालीस रन तो इनको बनाने ही चाहिए, इसलिए फिलहाल इनको हम अपनी टीम में रखकर चलेंगे। कैप्टन की अच्छी कंटेंट रहती है, लेकिन फिलहाल कैप्टन में उसी खिलाड़ी को लेकर चलेंगे जो तेज गेंदबाज है, जो पेसर्स हैं, क्योंकि उनको बंडल में विकेट्स मिल रहे हैं। फिर बात करते हैं दो, दोस्तों तीन नंबर पर एमी हंटर, ये भी अच्छी बैट्समैन है, मोस्टली हम चालीस पचास रन स्कोर कर ही देती है, सैंतीस रन, छियासठ, बयालीस, तिहत्तर, चौंतीस, अच्छा स्कोर्स है, हेड टू हेड अच्छा है, वेन्यू पर अच्छा है, ओडीआई में अच्छा, विकेट्स कीपर में एक अच्छी ऑप्शन है जिनको हम अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हैं, तो एमी हंटर को मैं अपनी टीम में लेकर चलूंगा। ओरला प्रेंडरग्रास्ट, इनको तो टीम में रखना ही रखना, कहीं भी मैच हो, कैसा भी मैच हो, टी ट्वेंटी, ओडीआई, टेस्ट, इनको हमेशा टीम में रखो। स्ट्रॉन्ग टीम के खिलाफ मैच है तब भी ये कैप्टन की कंटेंट रहती है, क्योंकि ये चार नंबर पर बैटिंग करती है, बैटिंग अच्छी करती है और पेसर्स है और विकेट टेकिंग नेचर्स की गेंदबाज है। लास्ट मैच में आप देखो छिहत्तर रन बनाए, दो विकेट्स, उससे पहले उन ट्वेंटी नाइन रन दो विकेट्स इस मैच में फ्लॉप रही थी, नहीं तो हर मैच में दो से तीन विकेट, चालीस से पचास रन बनाती बनाती है। इसीलिए आज के मैच की सबसे अच्छी कंटेंडर यही है। हालांकि उनका सिलेक्शन 50% के आसपास है, लेकिन फिर भी पॉइंट्स ये देंगे ही देंगे। तो हम उस यूनिक खिलाड़ी की यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन की तरफ नहीं जा सकते, क्योंकि उसका भरोसा नहीं है। यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन इस मैच में ज्यादा स्कोर्स करेगा या नहीं करेगा, कैप्टन बनेगा या नहीं बनेगा, लेकिन इनके कैप्टन बनने के ओडीआई में ज्यादातर चांसेस है, क्योंकि बैटिंग से पॉइंट्स देने वाली है और बॉलिंग से पॉइंट्स देने वाली है, इसलिए कैप्टन की तो सबसे अच्छी कंटेंडर यही रहने वाली है। फिर बात करते हैं दोस्तों पांच नंबर पर है लीपुल। आप चाहो तो इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, अच्छी पिक हो सकती है। तैंतीस, उन्नीस, इक्यासी, पैंतालीस, सिलेक्शन बासठ परसेंट है। फिलहाल सिलेक्शन ज्यादा है, इसीलिए इनकी जगह पर आप चाहो तो स्टोकोल को ट्राई कर सकते हो जीएल की टीम में। सेफ खेल रहे हो तो आप पुल के साथ आओ, लेकिन अगर थोड़ा रिस्क लेने वाले हो, क्योंकि ये भी बढ़िया बैटिंग करती है, आप देख सकते हो तिरपन run not out, इक्कीस रन नोट आउट, ज्यादातर टाइम नोट आउट जाती है। सिलेक्शन चार परसेंट है और पोल का सिलेक्शन बासठ परसेंट है। ग्रैंड लीग की टीम में आपको रिस्क लेना है अगर आप इन दोनों खिलाड़ियों में से किसी एक को रखना चाहते हो। जीएल की टीम में थोड़ा रिस्क लेकर तो टीम बनानी ही होगी, क्योंकि आप सब लोगों जैसी टीम बनाओगे तो ग्रैंड लीग नहीं आने वाली है। तो इसलिए आप स्टोकेल को टीम में रख सकते हो एज ए ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी, या फिर अगर आप चाहो तो इनकी जगह पर एक एक्स्ट्रा बॉलर्स भी अपनी टीम में रख कर चल सकते हो। फिर बात करते हैं दोस्तों कैले इंपॉर्टेंट रहेंगी, बॉलिंग और बैटिंग दोनों से पॉइंट दे सकती है। बारह रन एक विकेट, पैंतीस रन तीन विकेट, दो विकेट, ये भी अच्छी पिक है, आराम से लेकर चल सकते हैं। या तो बैटिंग से पॉइंट्स देंगी और बॉलिंग से भी इनको विकेट्स मिलने के चांसेस रहने वाले हैं। अब बात करें दोस्तों एलाइस ट्रैक्टर की, चार ओवर बॉलिंग कर रही है प्लस बैटिंग बैकअप रहेगा, बॉलिंग से विकेट्स मिलने के कम चांसेस है, सिलेक्शन बारह परसेंट है। जीएल की टीम में ये दूसरी ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकती है, या तो आप एलाइस ट्रैक्टर को अपनी टीम में रखो या फिर आप स्टोकेल को अपनी टीम में रखो, इन दोनों में से जीएल की टीम में एक को रख सकते हो। फिर बात करते हैं दोस्तों जेन मैकगुर्क, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, हालांकि लास्ट मैच में इनको सिर्फ चार ही ओवर गेंदबाजी मिली थी और ये विकेट लेने के लिए जानी जाती है और ये इनका पिक्चर नहीं है, ये चश्मे लगाती है, शायद चेंज हो गया है। जेन मैगुर्क अच्छी खिलाड़ी है, लेकिन बॉलिंग चार ओवर करवा रहे, इसलिए मैं इनको टीम में नहीं रख रहा। अगर मेरे को पता चलता है कि ये सात ओवर बॉलिंग करेंगी तो फिर मैं इसको उठाकर चलूंगा अपनी टीम में, क्योंकि विकेट टेकिंग नेचर की गेंदबाज है, सिलेक्शन सात परसेंट है, फर्स्ट बॉलिंग के केस में ज्यादा अच्छी पिक हो सकती है। फ्रेगस आरेंट लगभग एक आध ही विकेट्स मिलेगी, सिलेक्शन भी बत्तीस परसेंट है। फिलहाल मैं ड्रॉप करूंगा क्योंकि मैं स्पिनर्स को नहीं लेकर चलूंगा। राइट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, विकेट्स मिलने के कम ही चांसेस हैं। एमी मैगुर्क दोस्तों, ये जे मैगुर्क है, फोटो चेंजेस है, इनको लास्ट मैच में एक विकेट्स मिली। फिलहाल मैं इन दोनों में से लेकर चलूंगा तो ए मैगुर्क में से और जे में से मैं जे मैगुर्क को अपनी टीम में रखूंगा। अब दोस्तों बात करते हैं इंग्लैंड की Playing XI की।
तमे ब्यूटमाउंट और ईमा लैम्ब ओपनिंग करें, Holly Armitage, Schofield, Freya Kemp, Beth Heath, Willers, McDonald, Kate Cross, Lauren Fricker, Hannah Baker, ये इनकी Playing XI है। अब यहां से बॉलिंग की बात करें ना, जो इनके मेन बॉलर्स है, इनकी तरफ से लास्ट मैच में इन्हीं पांचों ने मेन बॉलर्स की थी, यानी कि इन्हीं पांचों ने गेंदबाजी की थी। लेकिन छठे बॉलिंग ऑप्शन में इनके पास फ्रेया कैंप है, टीम इनसे तीन या चार ओवर कभी भी करवा सकती है। लेकिन लास्ट मैच में इन्हीं पांचों ने बॉलिंग की थी लगभग दस दस ओवर। पावर प्ले की बात करें, पावर प्ले में की थी कैट क्रॉस और इनके साथ फिलर ने, इन दोनों ने पावर प्ले में बॉलिंग की थी। वहीं पर डेथ की बात करें, कैट क्रॉस कंफर्म है, इनके साथ बैकर कर सकती है या फिर फिलर भी डेथ में बॉलिंग कर सकती है। टीम चाहे तो सैंतालीस ओवर छियालीस ओवर के आसपास विलर्स को भी यूज कर सकती है, यानी कि आप मान सकते हो कैट क्रॉस कंफर्म है डेथ में, इनके साथ विलर्स हो गई और फिलर और बैकर में से कोई एक कर सकता है। अब यहां से छह खिलाड़ी या सात खिलाड़ी हम कौन से लेकर चल सकते हैं, क्योंकि स्ट्रॉन्ग टीम है। अब बात करते हैं दोस्तों तमे ब्यूटामाउंट। विकेट कीपर में हालांकि तमे भी काफी अच्छी खिलाड़ी है, लेकिन विकेट कीपर में हंटर ज्यादा अच्छी लग रही है मेरे को, इसलिए फिलहाल मैं ब्यूटामाउंट को ड्रॉप कर रहा हूं। आप चाहो तो इनको ले सकते हो, काफी इंटरेस्टिंग खिलाड़ी है, मोस्टली टाइम ये रन बनाती है और रन बनाने के लिए जानी भी जाती है। फिर बात करते हैं ईमा लैम्ब, मोस्टली टाइम फ्लॉप रहती है, ज्यादातर बड़ा स्कोर्स भी नहीं है तो ड्रॉप करके चल सकते हैं। प्रेंडरग्रास्ट लगभग इन दोनों में से एक की विकेट तो पहले ही ओवर में निकाल लेगी या दूसरे ओवर में निकाल लेगी। फिर बात करते हैं दोस्तों आर्मिटेज, अच्छी पिक है, लास्ट मैच में चौवालीस रन बनाए, एक ही मैच खेला ओडीआई में, उसमें चौवालीस रन बनाए, इनको मैं लेकर चलूंगा। अभी वोमेन जो चल रहा था, वोमेन हंड्रेड्स, उसमें से ये टीमें बनी हुई है, हालांकि इनके मेन बॉलर्स और मेन बैट्समैन नहीं खेल रहे हैं, तो फिर भी अच्छी खिलाड़ी है, आर्मिटेज को मैं लेकर चलूंगा। स्कोफील्ड, ये इन्होंने भी लास्ट मैच में इकतीस रन बनाए, उससे पहले उनचास रन, अच्छी पिक करेंगी, दोनों को मैं अपनी टीम में लेकर चलूंगा। फ्रेया कैंप बॉलिंग नहीं कर रही है, अगर बॉलिंग करती तो गजब की पिक रहती, फिर तो मैं इनको यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकता था, क्योंकि ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों से पॉइंट दे सकती थी। फिलहाल बॉलिंग नहीं कर रही है तो फिलहाल लास्ट मैच में छब्बीस रन बनाए, सिलेक्शन चौरासी परसेंट है, लेकर चलूंगा। बेस है लास्ट मैच में तैंतीस रन नोट आउट, लेकिन विकेट कीपर में एमी हंटर ज्यादा अच्छी पिक है तो उन्हीं को लेकर चलूंगा। सिलेक्शन उनतीस परसेंट है, आप चाहो तो बेस हैथ को भी ट्राई कर सकते हो। विलर्स की बात करें दोस्तों, लास्ट मैच में तेरह रन बनाए और एक विकेट लिया, सिलेक्शन इक्कीस परसेंट है और ये दस ओवर गेंदबाजी कर रही हैं, इसलिए इस खिलाड़ी को तो टीम में रखो रखो, क्योंकि सिलेक्शन कम है, ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है और दस ओवर बॉलिंग करेगी तो दो विकेट्स निकाल लेगी, प्लस बैटिंग से भी बैट, पॉइंट्स देने के चांसेस है, यानी कि अच्छी रहेगी मैडी विलर्स की बात करें। लेकर चलने वाले हैं आर मैकडोनल्ड ग्रे की बात करें, विकेट टेकिंग बॉलर चाहिए भी, लेकिन फिलहाल लास्ट मैच में एक ही विकेट मिली। बैटिंग के लिए भी जानी जाती है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर आठ नंबर पर है, बैटिंग आने के कम चांसेस हैं और सामने वीक टीम है तो शायद इनकी बैटिंग ना आए। बैटिंग आती है तो आप देख सकते हो इक्यावन रन इन्होंने नोट आउट भी बनाया हुआ है, तो फिलहाल अच्छी पिक रहेंगे, लेकर चलने वाले हैं। फिर बात करते हैं दोस्तों कैट क्रॉस, लास्ट मैच में गजब किया कैट क्रॉस ने, आप देखो छह विकेट्स निकाल ली, पेसर्स को इतनी एडवांटेज थी और अड़तीस रन बना डाले। बैटिंग से शायद ज्यादा रन ना बना पाए, लेकिन तीन से चार विकेट आज भी निकालने वाली है, इसलिए वाइस कैप्टन की अच्छी कंटेंडर है जिसको हम वाइस कैप्टन करके चल सकते हैं। फिलर विकेट टेकिंग नेचर की गेंदबाज, इसको भी मैं लेकर चलूंगा। लास्ट मैच में एक ही विकेट मिली, मोस्टली ये ज्यादा विकेट्स निकाल सकते हैं, यानी कि क्रॉस और फिलर दोनों अच्छी पिक रहेंगे। हेमी बेकर की टीम में जगह नहीं बन पाएगी क्योंकि फिलर और कैट क्रॉस को मैंने टीम में रख लिया तो मैं बेकर को ड्रॉप करके चलूंगा। अब बात करते हैं दोस्तों मेरी फाइनल टीम की। विकेट कीपर में Amy Hunter, Lewis Schofield, Armitage, Kayleigh Prendergast, Freya Kemp को मैंने एज ए ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी, हालांकि सिलेक्शन ज्यादा है। McDonald, Willers confirm trump card खिलाड़ी रहने वाली है, क्रॉस और एली फिलर, ये दोस्तों मेरी टीम है। अब आप एक दो चेंजेस कर सकते हो, आप जे मैग्यूर को टीम में ट्राई कर सकते हो, आप चाहो तो ए ट्रैक्टर को ट्राई कर सकते हो। एक दो चेंजेस ग्रैंड लीग की टीम में जो जो हमने ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी की बात की है ना ग्रैंड लीग की टीम में, आप उनको ट्राई कर सकते हो। यानी कि आप यहां से नौ खिलाड़ी उठा लो, दस खिलाड़ी उठा लो, एक खिलाड़ी आप और एक्स्ट्रा लो सिलेक्शन कोई भी रख सकते हो अपने अकॉर्डिंग, तो ग्रैंड लीग की टीम आपकी तैयार हो जाएगी। बाकी हमने वीडियो में बात कर ली है। अब दोस्तों कैप्टन सबसे अच्छी तो प्रेंडरग्रास्ट ही है। वुमेन्स के मैच में तो यूनिक कैप्टन की तरफ से नहीं जाना चाहिए, ऐसा नहीं कि हर ही मैच में यूनिक कैप्टन, क्योंकि कैप्टन तो यही निकलने वाली है, तो इसलिए कैप्टन यही रहने वाली है। और जो गिववे का क्वेश्चन रहने वाला वो रहेगा प्रेंडरग्रास्ट आज के मैच में कितने रन बनाएगी, कितनी विकेट्स लेगी, कितने फैंटेसी पॉइंट्स होने वाले हैं। वाइस कैप्टन की बात करें तो जिस तरह से कैट क्रॉस ने लास्ट मैच में छह विकेट्स निकाले तो वाइस कैप्टन की अच्छी कंटेंडर है और अड़तीस रन भी बनाए, तो इसलिए ये वाइस कैप्टन की एक अच्छी ऑप्शन हो जाती है। बाकी जीएल की टीम में आप वाइस कैप्टन चाहो तो चेंज कर सकते हो, लेकिन कैप्टन प्रेंडरग्रास्ट ही रहने वाली है। बाकी जो फाइनल टीम होगी फर्स्ट बैटिंग सेकंड बैटिंग के हिसाब से चेंजेस होगा, वो मिलेगी दोस्तों आपको Telegram पर। इसलिए Telegram को ज्वाइन नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, Telegram को ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों नमस्कार, फिर मिलते हैं।